भारत की जनता हमेशा से दोनों का भावना एक रहा है। राम सबका है। महात्मा गांधी जी को जब गोली मारी और किसने मारी? बीजेपी के ही परिवार के लोगों ने मारी। तो महात्मा गांधी के अंतिम शब्द आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं। उनके अंतिम शब्द थे, हे राम। महात्मा गांधी जी सबसे बड़े कांग्रेसी थे। जब सामने वाले ने गोली मारी तब भी उनके जबान पे राम का नाम था। राम का नाम सिर्फ वो किसी राजनीतिक प्रयोग के लिए नहीं करते थे, वो दिल से राम के प्रति आस्था रखते थे। और सबसे जरूरी बात, वो राम राज्य में विश्वास करते थे। क्या है राम राज्य? राम राज्य है जनता के हितों का राज्य। जनता का हित किसमें है? आप नौकरी के मंदिर को उजाड़ोगे, पब्लिक सेक्टर को बर्बाद करोगे, सरकारी भर्तियां कम करोगे, प्राइवेट सेक्टर को बर्बाद करोगे, छोटे मध्यम उद्योगपति को चोट पहुंचाओगे, तो ये नौकरियों के मंदिरों का नाश करोगे, तो ये राम राज्य नहीं है। शिक्षा के मंदिर, चाहे वो स्कूल हो, चाहे वो विश्वविद्यालय हो, जो आम छात्र के लिए बने हैं, सरकारी बजट से चलते हैं, गरीब परिवार, आम परिवार के बच्चे पढ़ते हैं, जिनके जेबों पे जोर नहीं पड़ता, उनको कम कर कर, उनका बजट कम कर कर, उनका पढ़ाई के स्कॉलरशिप काट कर आप प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को बढ़ावा दोगे, फीस को निरंतर बढ़ाओगे, तो शिक्षा के मंदिरों को तोड़ रहे हो, जनता के मंदिरों को तोड़ रहे हो, उनके बच्चों के भविष्य के मंदिरों को तोड़ रहे हो, तो ये राम राज्य नहीं हो सकता। अब, अब आते हैं, आपके सवाल का जवाब दे रहे हैं, पूरा जवाब देने दीजिए। अब आते हैं चिकित्सा के मंदिरों पर।
सरकारी अस्पतालों की क्या हाल है, क्या बना दिया गया है, ये आपसे छुपा हुआ नहीं है। कांग्रेस के सरकार ने, अशोक गहलोत जी जब मुख्यमंत्री थे, ये इलाज की निजीकरण के खिलाफ चिरंजीवी योजना लेके आए थे, जिससे राजस्थान के जनता का उद्धार हुआ था, भला हुआ था। राम राज्य का कांग्रेसी राज्य का उदाहरण है, प्रतीक है। उसको बंद करने जा रहे हैं तो ये राम राज्य नहीं है। तो यूथ कांग्रेस राम राज्य, शिक्षा के मंदिर, इलाज के मंदिर, रोजगार के मंदिर की मांग जनता की तरफ से सरकार से करती है। धन्यवाद।
कृष्णा जी।
यात्रा का रूट कुछ धौलपुर से होते हुए, जैसे आपने कहा अभी तक जो रिलीज हुआ है, बांसवाड़ा के से निकलते हुए जा रही है। rahul gandhi जी की यात्रा जिस रूट से जाएगी वो रूट राजस्थान को छू के जा रहा है। वो जब कश्मीर, कन्याकुमारी से कश्मीर चले थे तब राजस्थान के थ्रू काफी चले थे, लेकिन कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी का हर एक अंग, प्रदेश कांग्रेस हो, युवा कांग्रेस हो, उस यात्रा को प्रदेश के हर कोने तक लेके जाएंगे। उसके मांग, न्याय दो का मांग हर एक कोने तक लेके जाएंगे। और उसी यात्रा का एक हिस्सा है रोजगार दो न्याय दो। तो ये यात्रा भले एक रूट से जाएगी, लेकिन इसका संदेश हर जगह पहुंचाने का काम कांग्रेस पार्टी और उनके संगठन सारे मिलके, हम सब मिलके करने वाले हैं।
अच्छा कृष्णा जी, जैसे भारतीय जनता पार्टी नव मतदाताओं को जोड़ने का काम कर रही है, तो क्या यूथ कांग्रेस भी ऐसे मतदाताओं को जोड़ने का काम करेगी?
बिल्कुल, हम पहले भी ये काम कर चुके हैं। पहला वोट करके हमारा एक मुहिम है, उसके, उस मुहिम के द्वारा नए जो वोटर हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा मतदाता बनाने की जिम्मेदारी हम आगे बढ़कर करेंगे।
कृष्णा जी, महिला कांग्रेस और एनएसयूआई में बदलाव कर दिए गए, दोनों के अध्यक्ष हटा दिए गए, यूथ कांग्रेस कंटिन्यू करेगी?
चेंज करने का प्रस्ताव है।
यूथ कांग्रेस का अध्यक्ष अभिमन्यु जी हैं। राष्ट्र में जब होगा, अगर होगा तो आपको पता चलेगा। अभी के लिए श्रीनिवास जी हमारे अध्यक्ष हैं और जहाँ तक मुझे पता है अभी फ़िलहाल कोई चर्चा इस पे ज़्यादा गंभीरता से नहीं हुई।
लोकसभा की कितनी टिकटों पर यूथ कांग्रेस जो है वो अपने तरफ से दावेदारी कर रही है कि 25 में से इतनी सीटें हमारे पास रहनी चाहिए।
देखिए, विधानसभा हो या लोकसभा हो, यूथ कांग्रेस के उम्मीदवारों से मेरा हमेशा एक ही लाइन रहती है कि कोटा ज़ीरो भी हो सकती है यूथ का, कोटा हंड्रेड भी हो सकती है, हंड्रेड परसेंट भी हो सकती है या ज़ीरो परसेंट भी हो सकती है। बात यह है कि कितने उम्मीदवार जीतने के काबिल हैं। अगर सौ फीसदी पच्चीस में से पच्चीस लोकसभा में युवा उम्मीदवार सबसे बेहतरीन उम्मीदवार हैं, तो हम युवा उम्मीदवारों को आगे करेंगे। तो जिस लोकसभा में जितने मजबूत युवा हैं उनकी लड़ाई उस उतनी मजबूती से युवा कांग्रेस लड़ते हुए आ रही है। भारतीय युवा कांग्रेस, राजस्थान युवा कांग्रेस लगातार हिंदुस्तान की युवाओं के मुद्दों पर सड़क पर भी और सड़क से लेकर संसद तक उनके मुद्दे उठाती रही है। आज राजस्थान हो या सारा हिंदुस्तान हो, युवाओं की सबसे बड़ी दिक्कत, सबसे बड़ा मुद्दा रोजगार है। पिछले दस सालों में अगर आप भाजपा सरकार के रोजगार का रिकॉर्ड, नौकरी का रिकॉर्ड देखें तो बहुत भयंकर तरीके से फेल हो चुकी है। सारे हिंदुस्तान में बेरोजगारी रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। चाहे वो केंद्रीय नौकरी, सरकारी नौकरी हो, प्रदेश स्तर के सरकारी नौकरी हो, प्राइवेट संस्थाओं में नौकरियाँ हो, हर जगह भाजपा के सरकार के गलत नीतियों के वजह से नौकरियाँ दिन रात बर्बाद की जा रही हैं और युवा कामकाज के लिए तरस रहा है। ऐसे माहौल में कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी के नेता rahul gandhi जी manipur से मुंबई तक यात्रा निकाल रहे हैं न्याय मांगने, और न्याय का एक बड़ा हिस्सा है रोजगार का न्याय। तो उसी यात्रा और उसी मुद्दे को आगे बढ़ाते हुए राजस्थान युवा कांग्रेस और भारतीय युवा कांग्रेस सारे हिंदुस्तान में रोजगार दो न्याय दो की मुहिम चला रही है। इस मुहिम के दौरान हम युवाओं के आवाज बनना चाहते हैं। जैसे अभिमन्यु ने कहा, सड़क को, सड़कों पे आएंगे, गांव पंचायत वार्डों में जाएंगे, विधानसभा को घेरेंगे और नौकरी का मुद्दा, रोजगार का मुद्दा फिर राजस्थान के सरकार और केंद्र सरकार से न्याय मांगेंगे।
आज राज, राजस्थान युवा कांग्रेस द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में रोजगार दो न्याय दो, जो राजस्थान के विभिन्न मुद्दे युवाओं को लेकर कांग्रेस के राज जाने के बाद जैसे भाजपा का राज आया, युवा मित्रों की नौकरी छीनने का काम किया, उनको बेरोजगार करने का काम किया, संविदा कर्मियों को हटाने का काम किया, चिरंजीवी योजना बंद करने के कगार पर है, उसको लेकर राजस्थान युवा कांग्रेस की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे बीच भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रभारी, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय सचिव आदरणीय कृष्णा लावरू जी, हमारे राजस्थान के प्रभारी मोहम्मद शाहिद जी, कार्यकारी अध्यक्ष यशवीर सूरा जी, सुरेंद्र मूंड जी, हमारे बीच सह प्रभारी ऋषेंद्र मेहर जी यहाँ पर मौजूद हैं और समस्त मीडिया के साथियों का मैं स्वागत व अभिनंदन करता हूँ। जिस प्रकार से सरकार आने के बाद मुख्यमंत्री जी एक कठपुतली की तरह राजस्थान के अंदर काम कर रहे हैं, सरकार दिल्ली से चल रही है, युवा मित्रों की नौकरी छीनने का काम कर रहे हैं, सुविधा कर्मियों को हटाने का काम कर रहे हैं। अभी एक दो दिन पहले ये बयान दिया कि हम चिरंजीवी योजना को आयुष्मान में कन्वर्ट करने का काम करेंगे, जिससे कि एक बीपीएल परिवार के अलावा किसी दूसरे परिवार को फायदा नहीं हो सकता। तो कहीं ना कहीं आम जन की जो योजना थी उनको बंद करने का काम भाजपा सरकार कर रही है। उसी को लेकर राजस्थान युवा कांग्रेस आने वाले समय में सड़कों पर उतरेगी।
डोर टू डोर कंपेन का कार्यक्रम हो, हमारे रोजगार दो न्याय दो में double eight six zero eight one two three four five जो नंबर है उस पर वॉलेंटियर बनाने का काम हो, शहर से लेकर गांव स्तर बूथ स्तर पर युवा कांग्रेस जाने का काम करेगी और आने वाले समय में जिला, संभाग और विधानसभा को घेरने का काम करेंगे। भाजपा की इस कठपुतली सरकार को जब तक युवाओं को रोजगार नहीं देंगे, फ्री इलाज सुविधा चालू रखेंगे नहीं रखेंगे, ये इन मुद्दों पर हम सड़क पर लड़ेंगे। इसी के साथ मैं कहूंगा हमारे बीच अलावरू सर को आपके बीच ब्रीफ करेंगे।